किसी ने सच ही कहा है कि लोहे का दर्द लुहार से मत पूछो, उस घोड़े से पूछो जिसके मुंह में लगाम है। कुछ यही स्थिति आज़ादी की भी है, स्वतंत्रता की भी है। भारत के 140 करोड़ लोगों के लिए आज़ादी, नागरिकता और स्वतंत्रता का महत्व उतना नहीं होगा जितने मेरे पीछे मौजूद इन लोगों के लिए है, क्योंकि ये आज इनकी पहली सुबह है जब भारत के आज़ाद नागरिक के रूप में सूर्य उदय के दर्शन हुए हैं। और देखिए नूतन और पुरातन किस तरीके से बदल जाता है। ये है इनकी नई पहचान, भारत के नागरिक, और ये है पुरानी पहचान, पाकिस्तान का पासपोर्ट। 2014 में ये 2013 में ये पाकिस्तान से भारत आए थे अपनी आबरू, अपनी इज्जत, अपने धर्म की रक्षा के लिए। ये इनका पासपोर्ट है, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान और रिपब्लिक ऑफ इंडिया। इसमें कितना अंतर आ जाता है वो यहाँ पर हमें नज़र आ रहा है कि ये इनका सर्टिफिकेट है और तमाम वो लोग हैं हमारे साथ जिनके पास इसी तरह का सर्टिफिकेट है। गृह मंत्रालय के ये इन्हें कल दिया गया है, कल शाम को, और जिसमें साफ-साफ लिखा हुआ है सर्टिफिकेट ऑफ नेशनलाइजेशन, यानी भारत के नागरिक, government of India, ministry of home affairs, यानी जो ये अशोक स्तंभ की मोहर है, इसकी आदर्श, इसकी वैल्यू इनसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। क्या नाम हुआ आपका?
अर्जी।
अर्जी भाई, कहाँ के रहने वाले हैं आप?
हम अभी तो यहाँ पे आदर्श नगर में रह रहे हैं, दिल्ली आदर्श नगर,
पहले पाकिस्तान में कहाँ से?
फिर सिंध, सिंध टंडोलियार।
टंडोलिया, हैदराबाद के पास जो पड़ता है।
हाँ हाँ जी, हैदराबाद के पास पड़ता है।
हैदराबाद। तो वहाँ पर कैसी स्थिति थी जब 2013 में आप आए थे और आज की सुबह कितनी खास है? अब तो आपके पास हक हुकूक।
हमारे को आज हमारे को ऐसे लग रहे हैं कि हम अब हिंदुस्तान के अंदर ये सर्टिफिकेट मिलने के बाद ऐसे लग रहा है कि हम अपना बहुत बढ़िया से जीवन बिता सकते हैं। हमारे को कोई भी काम करने वगैरह में दिक्कत होती थी तो अब वो दिक्कत नहीं होगी। और पाकिस्तान में तो हिंदुओं के लिए हर रोज़ एक नई नई मुसीबतें पैदा हो रही है। वहाँ पे जो मुसलमान लोग हैं, इनके हिंदुओं के साथ बहुत अत्याचार करते हैं और जो वहाँ वहाँ पे जो खेती बाड़ी करते हैं उनको हिसाब किताब देने में भी बहुत दिक्कत है। और जो वहाँ पे लड़कियों को भगाने वगाने, धर्म परिवर्तन, धर्म परिवर्तन करवाने के लिए हर हर, हर तीसरे चौथे दिन।
तो ऐसा कभी हुआ कि आपने देखा हो कि आपके पड़ोस के किसी लड़की का धर्म परिवर्तन वहाँ हुआ हो, जबरन निकाह हुआ हो, इस्लाम कबूल करवाया गया हो?
हाँ जी, हमने देखा है ना, बहुत उसमें हमारे वहीं पे हादसे हुए थे, मदरसे में लड़क लड़कियों को रखने लग गए वो, बहुत ऐसे
अब लगता है कि आज़ादी की सुबह पहली हुई है, ऐसा सूर्योदय है जो भारत के नागरिक के रूप
जी हाँ, आज तो हमारे लिए बिल्कुल स्पेशल नया जन्म है जो हमारे को यहाँ पे नए पहले दिन से हमारे ये स्टार्टिंग है कि हम अब हिंदुस्तानी हैं और हमारे को अपने आप पे बहुत गर्व महसूस हो रहा है।
नया जन्म एक तरह। तो ये गर्व की अनुभूति है, ये शायद उन लोगों को होगी जो उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के सुबह देखी होगी, या फिर उन शरणार्थियों को है जो अब आज़ाद भारत के आज़ाद नागरिक बन गए हैं। आपका क्या नाम हुआ?
लक्ष्मी।
लक्ष्मी, ये बताइए कि कितना फ़र्क है, क्योंकि कल तक आप शरणार्थी थे, कल तक आपके पास अधिकार नहीं थे, आज आपके पास वही अधिकार है जो मेरे पास है, जो न्यूज़ नेशन के तमाम दर्शकों के पास है।
बहुत अच्छा लग रहा है जैसे हमें आज नागरिकता मिली है बहुत खुशी हो रही है।
अब लगता है कि जो सरकार की सारी स्कीम्स है, चाहे वो फ्री का राशन हो, बाकी मौलिक अधिकार हो, वो तमाम अधिकार अब आज आपके पास भी होंगे, राशन कार्ड से लेके तमाम।
हाँ है।
तो अब अच्छा लग रहा है, खुशी हो रही है।
बहुत अच्छा लग रहा है।
बेटा आप स्कूल जाते हो क्या?
हाँ इलेवेंथ क्लास में पढ़ती हूँ।
इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हो, तो अब लग रहा है कि आप भी वैसे ही हो जैसे आपकी क्लास के बाकी स्टूडेंट हो। कितने स्टूडेंट आपकी क्लास में?
हाँ मेरे क्लास में चालीस स्टूडेंट है और हाँ ऐसा ही लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा है। तो किस स्ट्रीम से आप, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस क्या पढ़ते हो?
मैं अभी टेंथ पास की, अब इलेवेंथ में एडमिशन होगा।
इलेवेंथ में एडमिशन होगा।
हाँ।
तो क्या बनना चाहते हो बड़े होकर के?
टीचर।
टीचर। अब लगता है कि आप बेहतर टीचर बन पाओगे, गवर्नमेंट जॉब मिल पाएगी, वो तमाम अपॉर्चुनिटीज जो इंडियंस के पास है, आप भी इंडियन बन गए हैं, आपके पास भी होगी।
हाँ बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हमें हौसला मिला है आज। कल से मतलब हमें नागरिकता मिली है तो हौसला मिला है, हम आगे पढ़ेंगे लिखेंगे।
आज की सुबह कितनी अलग थी, लगा कि जो सपना कभी देखा था वो पूरा हो गया, दस साल पुराना सपना।
हाँ लगा आज हम जो हमारे सपने वो आगे पूरे होंगे। नरेंद्र मोदी ने हमारी जो सुनी है बात, हमें नागरिकता दी है, उनको हम बहुत
अच्छा, कल अमित शाह जी से या किसी से मुलाकात हुई, क्या कहा बड़े बड़े अधिकारियों ने, मंत्रियों ने?
गृह मंत्री की मुलाकात हुई थी, उन्होंने सर्टिफिकेट दिया था हमें।
तो अमित शाह जी ने कुछ कहा, गृह मंत्री ने आपसे कुछ कहा, सर पे हाथ रखा, कुछ कहा आपको?
हाँ उन्होंने धन्यवाद किया हमारा, मतलब हम गए थे वहाँ और हमने भी उनका किया।
तो अच्छा लगा मिल करके,
हाँ बहुत अच्छा लगा, बहुत बड़ी ऑफिस में गए थे हम।
बहुत बड़े ऑफिस में गए थे, तो अमित शाह से भी इनकी मुलाकात हुई है।
हाँ।
आप हिंदी कम समझ पाते हैं, मतलब बोल पाते हैं, आपके हस्बैंड साथ में हैं, वो ट्रांसलेट कर देंगे। आज की सुबह कितनी अलग लग रही है, क्योंकि वहाँ आपको डर लगता होगा बाहर जाने में, यहाँ तो आज़ादी है पूरी दिल्ली के अंदर।
हाँ। बहुत अच्छा लग रहा है हमें नागरिकता मिली है और हम मोदी जी का धन्यवाद करते हैं हमें नागरिकता दी है।
तो अब ये जो आपकी हँसी है, जो खुशी है, वो अपने आप में सब कुछ बयां करती है। अब लगता है कि आगे वोट भी डाल पाएंगे, किस तरीके से आप देखते हैं?
हिंदी नहीं आती।
लगता है भाई वोट भी डाल पाएंगे, अब तो सारे अधिकार हो गए अब तो।
हाँ अब तो सब कुछ कर पाएंगे अभी वोटर आईडी बनेगा तो सब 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 कुछ बन जाएगा फिर मतलब।
अच्छा, अगर आपका एक महीना लगेगा, दिल्ली के वोट तो नहीं डाल पाएंगे फिर लोकसभा का, अगर वोट डालते तो किसको डालते, क्या कैसा लगता है आपको कि अब तो?
मोदी जी को ही डालते हैं हम तो सारे हाँ बस सब उनके लिए बहुत बहुत धन्यवाद उनका कि हमारे को ये दिया बस।
अच्छा, मोदी जी को डालते।
बहुत बहुत धन्यवाद उनका।
हैदराबाद से ही आप भी?
हाँ, हैदराबाद सिंध टंडोल यार।
तो जो लोग उनसे बात हुई आपकी, जो लोग जो लोग अभी पाकिस्तान में बचे हुए हैं, उन्हें लगता है कि यार वहाँ राशन नहीं मिल रहा, वहाँ बिजली नहीं मिल रही, दूध नहीं मिल रहा, और यहाँ आपको भारत की नागरिकता मिल गई, तो अब तो आप एक तरीके से ऐसे हो गए जैसे एनआरआई बन जाते, बड़े आदमी बन गए।
हाँ, वो तो ऐसे ही मतलब उनको अभी मतलब उधर के लोग हैं, उनको बहुत खुशी हुई कि हमारे को नागरिकता मिल गई और वहाँ से भी बहुत लोग आने के लिए कर रहे हैं। वहाँ पे धीरे वहाँ पे वीज़ा मिलने में अभी दिक्कत है, वरना बहुत लोग अभी आने के लिए कर रहे हैं। अभी जल्दी वीज़ा नहीं मिल रहा है वहाँ पे।
वीज़ा नहीं मिल रहा वरना आ जाए।
वहाँ पे लोग वैसे बहुत परेशान हैं।
बेटा आप स्कूल जाते हो क्या?
हाँ, इलेवेंथ क्लास में पढ़ती हूँ।
इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हो, तो अब लग रहा है कि आप भी वैसे ही हो जैसे आपकी क्लास के बाकी स्टूडेंट हो। कितने स्टूडेंट आपकी क्लास में?
हाँ, मेरे क्लास में चालीस स्टूडेंट है और हाँ ऐसा ही लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लग रहा था। तो किस स्ट्रीम से आप, आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस क्या पढ़ते हो?
मैं अभी टेंथ पास की, अब इलेवेंथ में एडमिशन होगा।
इलेवेंथ में एडमिशन होगा।
हाँ।
तो क्या बनना चाहते हो बड़े होकर के?
टीचर।
टीचर। अब लगता है कि आप बेहतर टीचर बन पाओगे, गवर्नमेंट जॉब मिल पाएगी, वो तमाम अपॉर्चुनिटीज जो इंडियंस के पास है, आप भी इंडियन बन गए हैं, आपके पास भी होगी।
हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है, जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो हमें हौसला मिला है अच्छे। कल से मतलब हमें नागरिकता मिली है तो हौसला मिला है, हम आगे पढ़ेंगे लिखेंगे।
आज की सुबह कितनी अलग थी, लगा कि जो सपना कभी देखा था वो पूरा हो गया, दस साल पुराना सपना।
हाँ, लगा आज हम जो हमारे सपने वो आगे पूरे होंगे। नरेंद्र मोदी ने हमारी जो सुनी है बात, हमें नागरिकता दी है, उनको हम बहुत।
अच्छा, कल अमित शाह जी से या किसी से मुलाकात हुई, क्या कहा बड़े बड़े अधिकारियों ने, मंत्रियों ने?
हाँ, गृह मंत्री की मुलाकात हुई थी, उन्होंने सर्टिफिकेट दिया था हमें।
तो अमित शाह जी ने कुछ कहा, गृह मंत्री ने आपसे कुछ कहा, सर पे हाथ रखा, कुछ कहा आपको?
हाँ, उन्होंने धन्यवाद किया हमारा, मतलब हम गए थे वहाँ और हमने भी उनका किया।
तो अच्छा लगा मिल करके,
हाँ, बहुत अच्छा लगा, बहुत बड़ी ऑफिस में गए थे हम।
बहुत बड़े ऑफिस में गए थे, तो अमित शाह से भी इनकी मुलाकात हुई है।
हाँ।
आप हिंदी कम समझ पाते हैं, मतलब बोल पाते हैं, आपके हस्बैंड साथ में हैं, वो ट्रांसलेट कर देंगे। आज की सुबह कितनी अलग लग रही है, क्योंकि वहाँ आपको डर लगता होगा बाहर जाने में, यहाँ तो आज़ादी है पूरी दिल्ली के अंदर।
हाँ, बहुत अच्छा लग रहा है, हमें नागरिकता मिली है और हम मोदी जी का धन्यवाद करते हैं, हमें नागरिकता दी है।
तो अब ये जो आपकी हंसी है, जो खुशी है, वो अपने आप में सब कुछ बयां करती है। अब लगता है कि आगे वोट भी डाल पाएंगे, किस तरीके से आप देखते हैं?
हिंदी नहीं।
में हैदराबाद है, वैसे ही हैदराबाद है पाकिस्तान के सिंध प्रांत में। और उन्नीस सौ सैंतालीस ऑपरेशन लोटस से पहले जो हालात हिंदुस्तान के हैदराबाद में थी, जहां पर रज़ाकार हिंदुओं के ऊपर जुल्म कर रहे थे, वही आज के हालात है सिंध यानी पाकिस्तान के हैदराबाद के। लेकिन वो हालात, वो सपने अब पुराने हो गए हैं। पुराना हो गया है पासपोर्ट, और अब ये शायद पासपोर्ट किसी काम का भी नहीं रहेगा, और इसमें सिर्फ जो भारत का वीज़ा है वही काम का रहेगा। तो पाकिस्तान का पासपोर्ट इतिहास बन गया है, और जो वर्तमान है वो ये है भारत की नागरिकता का प्रमाण पत्र, और इस नागरिकता के साथ ही इनका एक तरीके से दूसरा जन्म हुआ है और सपने पूरे हो गए हैं। कैमरा सहयोगी जैनेन्द्र के साथ राहुल डबास, न्यूज़ नेशन, दिल्ली।